रोमांच की सारी हदेंपार बांगलादेश को आखरी छे गेंदों में चाहिए थे 11 रन आखरी पांच मिनेट में हुआ हाई वोल्टेश ड्रामा अंतिम गेंद पर हार कर भी कैसे जीती साउथ अफरीका पहली बार टेस्ट खेलती रही बांगलादेश की पूरी टीम मारकरम ने चला था रोही शर्मा वाला दाओ 114 के टार्गेट पर हुआ बवाल अंत में केशो महराज ने पल्टा मैच धाएं का अकड़ा भी नहीं चुपाए 11 बल्लेबाज मैदान से रोते हुए निकले बांगलादेशी खिलाडी वर्लकप में हुआ सबसे बड़ा उलट फेर 24 घंटे पहले नियू योर्क के जिस मैदान में भारत ने पाकिस्तान को धूल चटाई थी आज उसी मैदान में बंगलादेश का मकाबला सौथ अफरीका से था अफरीका के बल्लेबाजों ने भी 113 रन के स्कोर पर सरेंडर कर दिया था सारे विस्वटक बल्लेबाज थर-थर काप रहे थे बंगलादेश के गेंद बाजों ने ऐसा शिकंजा कसा था एक पारी के बाद ही साउथ अफरीका के आधे खिलाडियों ने हार मान ली थी लेकिन जिस तरहां से भारत ने पलट वार किया था अफरीका ने भी उसी तरहां की रड़नीती अपनाई रोईश शर्मा के दाओ से मारकरम ने बंगलादेश को ऐसा मुहतोल जवाब दिया पूरी दुनिया देखती रह गई आखरी पांच मिनट में एक बार फिर रोमांच की सारे रिकोर्ड तूट गए आखरी छे गिंदों की कहानी पर आएंगे लेकिन उससे पहले बंगलादेशी गेंदबाजो का कुहराम देखिये साउथ अफरीका के कप्तान मारकरम ने टोस जीत कर पहले बलेबाजी का फैसला किया था मारकरम के इस फैसले को कमेंटेटर बेवकुफी बताने लगे थे क्योंकि बंगलादेश के गेंदबाजो ने पावर प्ले में ही साउथ अफरीका की आधी टीम को पवेलियल लोटा दिया था टिश्टन, स्टब्स और रिजा हेंडेक्स तो खाता भी नहीं कोल पाये थे कप्तान मारकरम चार रन मना कर बोल्ड हो गए कलासेन ने 44 गेंदों में 40 रनों की पारी खेली डेविड मिलर ने 38 गेंदों में 49 रन मनाए बंगलादेश के सामने साउथ अफरीका की पूरी टीम पहली बार 113 रन मना कर ओलाउट हो गई एक पारी के बाद ही बंगलादेश के गेंदों ने जिश्न मनाना शुरू कर दिया था बंगलादेश के फैंस को लगा था 114 के टारगेट पर आसानी से जीत हासिल हो जाएगी लेकिन दूसरी तरफ खड़े एडन मारकरम ने रोहिश शर्मा की तरह अपने गेंदबाजों को आक का गोला बना दिया मारकरम ने गेंदबाजों को पूरी ताकत जोकने का मंत्र दिया था रोहिश की तरह मारकरम भी समझदारी के साथ गेंदबाजों का इस्तमाल करते रहे सबसे पहले तंजीद हसन नो रन मना कर रबाडा का शिकार बन गए इसके बाद लिटनदास नो रन और शाकीबुल हसन भी तीन रन मना कर आउट हो गए शंटो भी 14 रन के स्कोर पर विकेट दे गए थे पावर पले में बंगलादेश की आधी टीम भी पवेलियन चली गई थी इसके बाद महमद उल्ला और तोहीद हिर्दा ने बड़ी साजेदारी की और बंगलादेश की उमीदों को जिन्दा किया आखरी 12 गेंदों में बंगलादेश को जीत के लिए 18 रन चाहिए थे मारकरम ने 19 ओवर बार्ट मैन को थमाया था इस ओवर में 7 रन आए आखरी ओवर स्पीनर गेंद बाज के शो महाराज लेकर आए थे मारकरम के स्पैसले ने क्रिकेट के पंडितों को हैरान कर दिया था आखरी ओवर में एक स्पीनर गेंद बाज और जिसे सिर्फ 11 रन बचाने थे बंगलादेश को जीत के लिए 11 रन की जरूरत थी महमदुल्ला क्रीज पर सीना तान कर खड़े थे पहली दो गेंदों में ही चार रन आ गए तीसरी गेंद पर जाकर अली कैंच आउट हुए चोथी गेंद पर सिंगल रन आया अब आखरी दो गेंदों में छे रन की जरूरत थी महमदुल्ला ने पांचवी गेंद पर आसमानी चखका जड़ा लेकिन बाउंडरी पर खड़े मारकरम ने इसे कैंच में तबदिल कर दिया इस असंभव से कैंच को देखकर महमदुल्ला सिर पकड़कर मैदान में ही बैठ गए आखरी गेंद पर महराज ने सिर्फ एक रन दिया और हारी हुई बाज़ी को जिता कर ले गए मारकरम की कप्तानी ने बंगलादेश को चारो खाने चित कर दिया इस हार के बाद बंगलादेश के कई खिलाडियों की आँखें नम हो गई थी साउथ अफरीका की टीम ऐसे जिशन मना रही थी जैसे वर्ड कप जित लिया हो 114 की टारगेट को डिफेंड करके अफरीका ने इतिहासिक रिकोर्ड बनाया है बंगलादेश की सार पर आप क्या कहेंगे अपनी राय कमेंट करेंगे